महाराश्ट में पासा पलट गया है अजित पवार ने बीजेपी से हाथ मिला लिया है देर रात तक उद्धाव ठाकरे मुख्यमंत्री बनने वाले थे लेकिन सुबह होते होते देवंदर फड़नमिस ने सीमपत की शपत ले ली दूसरी बार और दिल तूट गया एंसीपी चीप, शरत पवार, कॉंग्रेस और शिव सेनका दिल तूट गया क्योंकि तीनों पार्टियों ने तयारी कर रखी थी सरकार बनाने की 22 नौंबर की रात तय हो गया था कि उद्धव ठाकरेगट बंदन के मुख्य मंतरी बनेंगे लेकिन मीन खुली तो हाथ आया मून अलगा टाइप सिचुएशन हो चुकी थी अब दिल तूटता है तो शायरी फूर्टती है ऐसा ही कुछ हो रहा है नेताओं के साथ संजे राउत तो खेर दो हप्तों से शायर बने वे थे ही आज कुछ एक और नेताओं का भी मिजाज शायराना हो गया अभीशेक मनु सिंग्वी, रंदीप सुर्जेवाला, शिवराज चिंग, चौहान वगएरा वगएरा सुबह से एक से बढ़कर एक शेर ट्वीट किये जा रहे हैं अभीशेक मनु सिंग्वी ने एक के बाद एक तीन चायरिया ट्वीट कर दी पहले उन्होंने बशिर बदर साहब का शेर लिखा लिखा, सियासत की अपनी अलग एक जबा है, लिखा हो जो इकरार, इनकार पढ़ना उसके बाद राजिलाबादी नामक एक और शायर का कलाम लिखा कैसे कैसे हैं रहबर हमारे, कभी इस किनारे, कभी उस किनारे अब कोई सिंग्वी साहब से ये पूछे कि आप शिवसेना के साथ जिस किनारे बैठे थे, वहां रहबरी की क्या व्याख्या होती है खेर, इस ट्वीट के बाद सिंग्वी साहब का अगला शेर था वो जो कहते थे कि हम न होंगे जुदा, बेवफा हो गए देखते देखते बेवफा ही तो खेर इस इलेक्षन में हर एक ने की थी, सवाल ये है कि चलेगी किसकी बेहराल आगे बढ़ते हैं, इस पॉलिटिकल मुशायरे में अगली शिरकती कॉंग्रेस नेता रंदीप सुरुजेवाला की उन्होंने कदरन वजंदार शेर लिखा मुझे मत देखो यू उजाले में लाकर सियासत हूं मैं कपड़े नहीं पहनती शेर तो लिखा लेकिन साथ में एक और लाइन भी लिखी जनादेश से विश्वास घात लोगतंतर की सुपारी अब इसमें देखने वाली बात ये है कि इस विश्वास घात में शामील कौन-कौन है और क्या कॉंग्रेस का दामन साफ है इधर कॉंग्रेस अपनी भडास निकाल रही थी उधर मध्य प्रदेश के एक सीम सिवराद सिंग चोहान ने तंज कस दिया ट्विटर पर लिखा ना खुदा ही मिला न विसाले सनम न इधर के रहे न उधर के रहे खैर जब शायर निताओ की बात हो रही है तो शिवसेना के संजे राउत को कैसे नदर अंदाज किया जा सकता है उन्हों ने तो पिछले दो हप्टों से ट्विटर पर मिनी मुशायरा चला रखाता आई ये उनके ट्विटर हैंडल पर लटके कुछ एक अशार बांच लेते हैं सिलसिला शुरू हुआ 7 नवंबर से भाजपा से तरस्त संजे राउत ने दुष्षंत कुमार का एक शेर पोस किया तुम्हारे पाउं के नीचे कोई जमीन नहीं कमाल ये है कि फिर भी तुम्हें यकीन नहीं दो दिन बाद ही उन्होंने बीजे पी को जूटा भी करार दिया लिखा वो जूट बोल रहा था बड़े सलीके से मैं एतबार न करता तो और क्या करता अगले दिन यानि 11 नवंबर को संजे राउत ने भाजपा को लहजे की शाइस्त की भी सिखा दी बोले जो खांदानी रईस हैं वो मिजाज रखते हैं कि नर्म अपना तुम्हारा लहजा बता रहा है तुम्हारी दौलत नहीं नहीं है इसके बाद वो बीमार हो गए अस्पताल में भरती हो गए जब लॉटे फिर से सिल्सिला शुरू कर दिया पंदरा नवंबर को धूम्तरी फिल्म की दो लाईने ट्विटियां दी बंदे हैं हम उसके हम पर किसका जोर उम्मीदों के सूरज निकले चारो और फिर अगले दिन बशिर बदर के नाम से एक और शेयर पोट किया यारों नए मौसम ने ये एहसान किया है याद मुझे दर्द पुराने नहीं आते दो दिन बाद 18 नवंबर को हभीब जालिब को याद किया उनका वो काल जैई शेयर पोस्ट किया तुमसे पहले वो जो एक शक्स यहां तक्त नशी था उसको भी अपने खुदा होने पे इतना ही यकी था करारा शेयर इसके बाद भी उन्होंने एक दो तुक बंदिया शेयर की उनके शायराना मिजाज का आखरी नमूना 23 नवंबर की सुबह दिखा उन्होंने पोस्ट किया जिस जिस पर ये जग हसा है उसी ने इतिहास रचा है कुछ ही घंटो बाद पूरी दुनिया उन पर हसने लगी थी बैरहाल अभी महाराश का सरकस खत नहीं हुआ है अभी बहुत कुछ होना बाकी है हम आप तक इस से जुड़ी सारी खबरें लेकर आएंगे तब तक लोगतंदर का खुलकर मखोल उडाते तमाम नेताओं को हम जनता की ओर से एक शेर बतोरे शिकायत समर्पित करना चाते हैं गुलदार देहलवी ने जनता की बेवसी को कुछ यूज उबा दी थी आसरा उनकी रहबरी ठहरी जिनकी खुद रहजनी में गुजरी है इस खबर के लिए हमारे लिए तमाम शायरिया एक टकी हमारी साथी कुसुम ने क्यामरे की पीछे रुहानी है मेरा नाम मुबारक है आप ललन टॉप देख रहे हैं हमारी महाराष्ट पर नजर बनीवी है हमारे या वीकेंड पर काफी लोगों के छुट्टी होती है पर हम लोगोंने बुला लिया था और लोग आये हैं अपना ओफ कुर्बान करके ताकि आप तक सारी समाचार सारे समाचार सारे अपडेट्स समय से पहुंचते रहे हैं आप देख्ते रहिएगा दिलललन्टॉप